रॉबरी सस्पेक्ट्स वांटेड हैं जिन्होंने लूटा विक्टिम को पार्किंग लॉट में जब वो निकला बैंक से NRG Stadium के करीब, जबकि पुलिस का कहना है कि बैग जो कर लेकर भागे थे सस्पेक्ट खाली था। ये वीडियो रिलीज की है इंसिडेंट की ह्यूस्टन पुलिस डिपार्टमेंट ने, जिसमें देखा जा सकता है सीन इस बैंक रॉबरी का, जब विक्टिम ने पार्क की थी अपनी गाड़ी चेस बैंक के बाहर 8330 South Main Street near Kirby Drive पर, और वो वॉक करके गया अंदर बैंक के और वापस बाहर आया बैग के साथ। यहाँ पर याद रहे कि ये इंसिडेंट रिपोर्ट हुआ है तीन हफ्ते पहले जनवरी 17 को, जिसकी वीडियो अब एचपीडी ने रिलीज़ की है। अगर किसी को कोई इन्फॉर्मेशन हो इस केस से रिलेटेड तो आप कॉल कर सकते हैं कांटेक्ट करने के लिए क्राइम स्टॉपर्स ऑफ ह्यूस्टन को डायरेक्टली, और इन्फॉर्मेशन देने वाले को मिलेंगे अरेस्ट होने पर ये सस्पेक्ट्स कैश प्राइज $5000 का।